ये बात साफ कर दी थी कि वो किसी भी गटबंदन में नहीं जाने वाले लेकिन मायवती को समझने की जरूरत है कि अब आपका दोर यहां पर जा चुका है वो अलग दोर था कि जब आप उत्रपरदेश की मुख्या मंतरी यहां पर बन गई थी लेकिन अब आप को किसी ने किस भी नजर आती है कि राममंदिर का उधगाटन हो या नए संसंद भवन का उधगाटन हो वहां पर उस दलित आदिवासी राश्पती को बुलाया भी नहीं जाता है तो सोचने वाली बात है कि आप वोट के ताइम तो यहां पर कह देते हैं उनके लिए काम करें लेकिन जब नहीं वटोरना होता तस्वीरे किच्वानी होती है तब आप उन पिछड़े वर्गों को साइट कर देते हैं नेक्शनाय न्यूज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अबरारुला क्रेमान उतर परदेश की राजनिती में इस वक्त गड़बंदन को लेकर किए तैयारियां चल रही है विपक्ष गड़बंदन को लेकर के कन्फिूस है या फिर जो तमाम पार्टियां हैं वो ढर रही है इस बात को लेकर कि भारती जनता पार्टी की जो आदेश चल रही है इसमें वो उड़ना है और यही वज़या कि कई ऐसे चेहरे जो क मसبوط खंबे माने जा रहे थी इंडिया गडबंदन के वो खुद को कहीं न कहीं इस गडबंदन से या तो आलग दिखाते हैं या फिर इस बात का एलान करते हैं कि लोग सबा का चुनाओ वो अकेले अपने बलबूते पर अपने दम पर लड़ेंगे आज इसी बात पर चर्च भी नहीं मिल पाई थी पिशिवाए लेकिन इस बार अब ऐसा लगता है कि राइबरेली सीट से प्रेंका गांदी को आगे कर कॉंग्रेस जो है उस कमी को कई न कई पूरा करने की कोशिश करेगी क्योंकि राइबरेली से सानसा सोनिया गांदी ने राजस्थान से राजसभा जाने का फैसला कर लिया है और अब उसको लेकर के अब चर्चा इस बात को लेकर के भी हो रही है कि उस सीट से चुनाओ को लड़ेगा और साथ ही एक सवाल जो बड़ा उटता है वो ये कि मायवती को क्या वाकई इस कड़बंदन में लाए जाएगा क्या उसके लिए तमाम कोशिशे चल रही है आए इस बात पर पूरे मामले पर समझते हैं सायोगे से क्यों वो क्या सोचते हैं उनकी नजरिये में क्या वाकई ये पूरा का पूरा खेल जो है वो बडलता हूँ नजर आएगा उतर परदेश में क्योंकि उतर परदेश में कुल असे सीटे हैं लोग बना पाएगी अब ऐसे मैं नाजमन से समझते हैं कि आखिरकार इस समय जो इस्तिति पैदा हुई है चाहे वो पलवी पटेल हो या फिर अकले शादफ के साथ जो जो तोड़ की राजनिती चल रही है लेकिन मेरा सवाल ये है कि मायावती को लेकर कि अब तक इस्तितियास पश क्यों नहीं हो पाई है क्या वो जान बुच करके अब तक खामोश है या फिर अंदरुनी खाने से कोई गडबंदन हो चुका है भाजपा के साथ जाने पर भी आरोप लगते रहें तो इस पूरे मामले पर जो है आपका क्या कहा है देखिए जिस तरीके से मायावती का जिकर किया जारहा है पर लवी पटेल का जिकर किया जारहा है यहाँ पर आपने राय बरेली से प्रियंका गांदीवादरा का जिकर किया तो यहां पर यह चेहरे एक ऐसे चेहरे जो कुछ भी चुनावी मैदान में उतरती हैं तो खासा वोट उनको मिलता हूँ नजर आएगा लेकिन अगर अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ने की बात करती हुए नजर आएंगी तो यहां पर जिस दलीतों की मसीहा वो कही जाती है वो वोट भी उन्हें मिलता वो नजर नहीं आ सकता है क्योंकि दलीतों की बात करें अब हर पार्टी यहां पर नारा लगाती है हम पिछडों के साथ हैं यहां पर नारे लड़ूंगी उत्य परदेश में और दलित वर्ग भाजपा को भी तो अपने काम को दिखा रही है तो भाजपा को भी तो दलित वर्ग कई ने कई समर्थन देगा वोटों के तो आपने बिल्कुल सही कहा वही तो मैंने बात कहीं कि तमाम राजनेतिक पार्टियां अब वही क तो माये वतिक वही तो काम करें जब अलग पार्टियां वही तो कैसे कि माय वती है उकेले यह वोड़ पाने इसलिए कि के क्विश यहां पर जाना नहीं होता है तो एंडिये की तरफ यहाँ पर कदम उनके बढ़ सकते हैं क्योंकि कई बार ये देखा गया है कि इंडिया गडबंधन को चुनाओतियां देती विन अजर आई हैं यहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी के खिलाब बोलती विन अजर आई हैं समाजवादी पार्टी पर इतना बड नगे जंता पार्टी यहां पर आदिवासी चेहरे को राश्पति बना देती है वही मंदिर तक्रती नजर आती है कि राममंदिर का उद्गाटन हो या नैस संसंद भवन का उद्गाटन हो वहाँ पर उस डलीत आधिवासी आधिवासी spin को बलाया भी नहीं जाता है तो सोचने वाली बात है कि आप वोट के ताइम तो यहां पर कह देते हैं उनके लिए काम करें लेकिन जब वोट नहीं वोट नहीं वोट नहीं होता तस्वीरे कि चवानी होती है तब आप उन पिछड़े वर्गों को साइट कर देते हैं उनके दावे यह हैं कि इंडिया गडबंदन के जो आप कह सकते कि इस वक्त जो बड़े चेरे राहूल गांदी है क्योंकि नितिश कुमार जो कि पूरे गडबंदन को बनाया तो खुद अपना पाला बदल लिए तो अब क्या राहूल गांदी को यह पहल करने चाहिए मायाव लग चुनाव लड़ने की यहां पर बात कर दिये चाहे वो यहां पर ममताव एनर्जी हो या फिर कहूं मैं तो आम आदमी पार्टी भी क्यों ना हो हाला कि आम आदमी पार्टी ने पंजाब को लेकर यहां पर लोग सबचुनाव को लेकर अलग बात कही है तो आप यहां प यहां पर इस गडबंदन से जुड़ सके क्योंकि कहीं नCo탁 और समाजवधी पार्टी के भीच Demi तो जो कि 15 जनवरी को उनका जनव दिन था यहां पर यह बात साफ कर दी थी कि वो किसी भी गटबंदन में नहीं जाने वाले लेकिन मायवती को समझने की जरूरत है कि अब आपका दोर यहां पर जा चुका है वो अलग दोर था कि जब आप उत्रपरदेश की मुख्या मंतरी यहां प कि जी पार्टी की इस पूरे मामले पर अब यह निर्भर करता है बेस पी पर मुक मायवती पर कि वो राजनितिक मजबूरी या फिर राजनितिक मजबूती के लिए उत्तरपरदेश में और पूरे देश में जो है गड़बंदन किसके साथ करती हैं और चुनाओं में बड़ी खबरों के लिए निक्शनल न्यूस के साथ